दोस्तो आज हमारे पास एक ऐसी समस्य आई है एक अप्लिकेशन को लेकिए जिस अप्लिकेशन को यूज करने से मुवाइल फोन का डिस्प्ले एक दव वाइर वैट हो गया वह मानिए खराप साही हो गया कुछ सही से दिख नहीं रहा था AOE एप्लिकेशन के बारे मैं आपसे बात करा हूँ always on edge notification light यानि कि आपके मुवाइल फोन में जो notch का डिजाइन रहता है कैमरा वाला यानि की कैमरा के नीचे से नौज का जो डिजाइन होता है वहाँ पे लाइट सेट अप करने के चेकर में मुवाइल फोन खराब कर लिया एक लड़के ने उसका फोन कई दिनों से खराब नहीं हो रहा था फिर अच्छा यानि कि बन नहीं रहा था तो वहाँ मेरे पास लिख आया है मैंने उसे पूछा कि क्या क्या प्रॉब्लम है तो उसने बता है एओ एप्लिकेशन को मैंने इंस्टॉल किया और उसमें कुछ ऐसी सेटिंग हो गई कि यह हाल हो चुका है जैसा कि मैं आपको दिखाऊं कि लेकिन ऐसी वीडियो नहीं बनी हुई है उसमें केवल दिखाया गया है कि लाइट को कैसे सेट अप करें लेकिन उसी लाइट को सेट अप करने के चकर में वह बेचारा अपने डिस्प्ले को वाइट कर लिया था वीडियो भी देख रहा था तो वाइट वाइट ही नजर तो उसी को मैं ठीक करने जा रहा हूँ चलिए मैं फटा-फट से आपको स्क्रीन पर ले चलता हूँ देखिए कौन सी यह बिमारी है अगर आपके पास भी यह बिमारी हो चुक है तो इस वीडियो को आप देख के बिलकुल आसानी से उसे आप ठीक कर सकते हो और इस एप्लिके वीडियो डिस्प्ले का यही हाल है क्यों यही धुनला दिख रहा है इसे आपको ठीक करने का मैं उपाय बताता हूँ यह आप देख सकते हो किस तरह से यह वाइट हो चुकिए तो सबसे पहले आपको वापस आ जाना है और बैक कर लिजिए और आपको प्ले स्टोर में जान इंस्टॉल कीजिए खासकर को यह नोच वाले डिजाइन के उपर यानि कि लाइट लगाने के काम किया जाता है लेकिन लाइट के चेकर में देख रहे हैं कैसा बीमारी आ चुका है तो यह ओई अप्लिकेशन को आपको ओपन करना हो और यहां पर आप देख सकते हो सबसे मे लगा धीचे first Whew फे hardest पर ही लगा देनी के बाद फटा-फट से आपको ऑप्शन सामने मिल जाएगा यह टैप नहीज होडा है मेरे से देख टेह कितनी दिर में यह मेरी में टैप होती है ट attribute होचुका यहां पर आप यहांपर देख सकते हो ।s आन नहीं के बाद यहां पर द डिस्प्लेइ सभी ठीक हो चुकी है आप वीडियो कुछ भी चला कि आप देख सकते हो यह बिल्कुल ठीक हो जाएगा आप इसे यूच कीजिए मैं आपको अभी एक वीडियो चला के दिखा देता हूं जैसे यहां पर आप देख सकते हूं यह बिल्कुल साफ सुत्री दिख रही है पहले के जैसा तो उम्मिद करता हूँ कि वीडियो आपको काफी पसंद आएगी इस तरह से आप अपने भीमारी को ठीक कर सकते हैं